Welcome friends, इस वीडियो में BPSC के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा देखिएगा। और जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, यहाँ से BPSC हर साल दो प्रश्न पूछता है, ठीक है। तो आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है। साथ में आपको कमेंट करके बताना है कि इसमें टोटल आपके इक्यावन प्रश्न है, तो आप लोग इक्यावन क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आप लोग सही कर पाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? तो कब शामिल की गई थी? दिसंबर अठारह सौ छप्पन को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग एक बार वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, उसके बाद अपना उत्तर सोच लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोबारा वीडियो को प्ले कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालीन कारण क्या था? तो आपको ध्यान रखना है कि भारत के जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था, तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। और उसका तात्कालिक कारण क्या था, तो आपको ध्यान रखना है कि अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेश था, ठीक है। सं, संदेश नहीं, संदेह था, मतलब कि शक था, अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंगल पांडे की घटना हुई थी मेरठ में, बैरकपुर में, अम्बाला में, लखनऊ में। तो कहाँ पर हुई थी? तो जो मंगल पांडे की घटना हुई थी वो बैरकपुर में हुई थी। कहाँ पर? बैरकपुर में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? जो बहादुर शाह हैं उस समय मुग़ल बादशाह थे, अंतिम मुग़ल बादशाह हैं। तो बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? तो दिया था वक्त खान को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? जन आक्रोश, सैनिक असंतोष, ईसाई मिशनरी का प्रबंधन, ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। तो क्या था? ब्रिटिश साम्राज्य की नीति था, ठीक है, ब्रिटिश साम्राज्य की भेदभावपूर्ण नीतियाँ थी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई? तो कहाँ से प्रारंभ हुई थी? लखनऊ से, इलाहाबाद से, झांसी से, मेरठ से। कहाँ से? तो आपको ध्यान रखना है ये BPSC री एग्जाम दो हज़ार बीस में हुआ था, उसमें पूछा गया है। तो मेरठ से। कहाँ से? मेरठ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। तो पहली घटना क्या थी? सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना पहली घटना थी, ठीक है। मेरठ से सैनिक कहाँ पहुंचे थे? दिल्ली, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था। तो क्या प्रतीक था?
कमल और रोटी प्रतीक था, ठीक है, कमल और रोटी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह के संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया, मतलब किसे दोबारा अंग्रेजों ने पहले सबसे पहले प्राप्त किया? तो दिल्ली को, ठीक है, दिल्ली को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली है। जो महारानी लक्ष्मीबाई हैं उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो वाराणसी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? वाराणसी में। और कब हुआ था? तो 1835 ईस्वी में हुआ था, ठीक है, 1835 ईस्वी में हुआ था। वाराणसी वर्तमान में उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो जो बरेली विद्रोह है उसका नेता खान बहादुर था। कौन था? खान बहादुर, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है? तो जो महारानी लक्ष्मीबाई हैं उनकी समाधि ग्वालियर में स्थित है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा, तो किससे सामना करना पड़ा था अंतिम में जिसमें रानी लक्ष्मीबाई मारी गई? तो हीरोज से, ठीक है, हीरोज से। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अठारह का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा था? तो आपको ध्यान रखना है बेगम ऑफ अवध, बेगम ऑफ अवध, ठीक है, मतलब जो बेगम हजरत महल हैं उनके नेतृत्व में, ठीक है, बेगम हजरत महल के नेतृत्व में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये BPSC का पूछा हुआ भी सवाल है। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन इलाहाबाद में अठारह के संग्राम का नेता था? इलाहाबाद में, तो जो इलाहाबाद है वहाँ पर अठारह के संग्राम का जो नेता है उनका नाम है मौलवी लियाकत अली, ठीक है, मौलवी लियाकत अली, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी बंगाल से, अवध से, बिहार से, राजस्थान से, कहाँ से थी? तो अवध से थी, ठीक है, अवध से। कितने हजार सैनिक शामिल हुए थे? तो पचहत्तर हजार जो सैनिक थे अवध से संबंधित थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? जो नाना साहब थे उनका कमांडर इन चीफ कौन था? तो तात्या तोपे थे। कौन थे? तात्या तोपे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अजीमुल्ला खां सलाहकार थे किसके? जो अजीमुल्ला खां हैं वो किसके सलाहकार थे? तो जो अजीमुल्ला खां हैं वो नाना साहब के सलाहकार थे, नाना साहब के। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष अठारह के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? तो मानसी नाम का एक व्यक्ति जो आपके तात्या तोपे का दोस्त था, ठीक है, तात्या तोपे का दोस्त था, उसका नाम था मानसी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आईएएस का पूछा हुआ सवाल है। तात्या तोपे को उनके दोस्त ने ही धोखा देकर मरवा दिया। नेक्स्ट है कि अठारह के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? ये भी आईएएस का पूछा हुआ सवाल था। तो आपको ध्यान रखना है तात्या तोपे का जो वास्तविक नाम था रामचंद्र पांडुरंग था, ठीक है, रामचंद्र पांडुरंग था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कुंवर सिंह अठारह के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे। वह निम्नलिखित में से किससे संबंध थे? बिहार से, मध्य प्रदेश से, राजस्थान से, उत्तर प्रदेश से। तो बिहार से संबंध थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन BPSC का फेमस क्वेश्चन है, ये हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो आपका ये एक नंबर तो फिक्स है कि कुंवर सिंह वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए? तो आरा में शामिल हुए थे। कहाँ पर? आरा में। आरा अपना बिहार में है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो कुंवर सिंह ने। कौन किए थे? कुंवर सिंह। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये BPSC 2019 में क्वेश्चन को पूछा था। नेक्स्ट है कि जगदीशपुर के राजा थे, जो जग जगदीशपुर है उसके राजा कौन थे? तो कुंवर सिंह थे। कुंवर सिंह, ये भी BPSC का पूछा हुआ सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पटना के अठारह के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे तो कौन थे? कुंवर सिंह थे। कौन थे? कुंवर सिंह, राजपूत कुंवर सिंह। कुंवर सिंह का ही नाम है, आगे राजपूत लगा दिया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ये बात ध्यान रखना है कि BPSC में जो कुंवर सिंह है उनसे एक क्वेश्चन पूछा ही पूछा आपसे जाता है, ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। ये भी आपके BPSC का पूछा हुआ सवाल था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? तो कौन आपके असम में जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? तो उनका नाम है दीवान मनीराम दत्त, ठीक है, दीवान मनीराम दत्त। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये BPSC में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र था। तो कौन सा आपके केंद्र था? तो जगदीशपुर केंद्र था, ठीक है, जगदीशपुर। वीर कुंवर सिंह इसका नेतृत्व प्रदान कर रहे थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी आपके BPSC का पूछा हुआ सवाल है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो इसमें से जो है चार ऑप्शन दिया गया है, BPSC का पूछा हुआ सवाल है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो है अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? तो मौलवी अहमदुल्ला शाह था, ठीक है, मौलवी अहमदुल्ला शाह। इन पर पचास हज़ार का अंग्रेजों ने नीलाम भी लगा रखा था, ठीक है, पचास हज़ार का, उस समय बहुत बड़ी रकम होता है पचास हज़ार उस समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो दोबारा क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था, अपने आंखों से देखा था? तो मिर्जा गालिब ने। किसने देखा था? मिर्जा गालिब ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। BPSC 2001 में इस क्वेश्चन को पूछा था। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की? तो जो अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की है उसका नाम है ग्वालियर के सिंधिया। कौन है? ग्वालियर के सिंधिया। आपको इस बात को भी याद रखना होगा कि उस समय जो भारत के जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था Lord Canning. Lord Canning Lord Canning ने बोला कि अगर सिंधिया भी विद्रोह में शामिल हो जाते हैं तो जो है एक तरीके से अंग्रेज को कल ही बोरिया बिस्तर समेट के यहाँ से जाना पड़ जाता है। इसका मतलब समझ सकते हैं कि सिंधिया ने जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था उसे दबाने में कितना बड़ा योगदान दिया था अंग्रेजों के पक्ष में। नेक्स्ट है कि भारत में शिक्षित मध्य वर्ग ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह विद्रोह का विरोध किया था, ये सब कुछ भी नहीं है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का समर्थन किया था, समर्थन भी नहीं किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से तटस्थता बनाए रखी थी, तो सही बात है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये BPSC का पूछा हुआ सवाल है। निम्नलिखित वर्गों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो खेतिहर भाग लिए थे, कृषक भी भाग लिए थे, साहूकार और जमींदार भाग नहीं लिए थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो, जा, हो जाएगा क्योंकि डी गलत है। ये BPSC पूछा था उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, एक सेकंड ये क्या हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा? तो दानापुर प्रभावित रहा है, आरा भी प्रभावित रहा है, पटना प्रभावित रहा है, मुजफ्फरपुर प्रभावित रहा है, मुंगेर जो आपके अप्रभावित रहा है तो मुंगेर पाँच। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी BPSC का पूछा हुआ सवाल है। नेक्स्ट है कि इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? नाना साहेब कानपुर में, सही बात है। बेगम हजरत महल लखनऊ, सही बात है। मौलवी अहमदुल्ला फैज़ाबाद में, ये भी सही है। बेगम जीनत महल बहादुर शाह की पत्नी है, तो सही बात है। जो बेगम निजत महल है इनडायरेक्ट रूप से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल हुई थी। तो सारे कथन आपके सही है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ई हो जाएगा, ठीक है, उपरोक्त में से एक से अधिक, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन में जो है भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। कौन था? लॉर्ड कैनिंग। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये BPSC का पूछा हुआ सवाल था। अगर पूछा जाएगा कि भारत का प्रथम वायसराय कौन था, तो भारत का प्रथम वायसराय भी आपके लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बैरकपुर में कौन ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था? तो जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय बैरकपुर में जो है कौन ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था? तो आपको ध्यान रखना है जो ऑफिसर का नाम है उसका नाम है हेरसे। क्या नाम है? हेरसे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो किसके द्वारा बनाया गया था? लॉर्ड कैनिंग के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग के द्वारा जो है इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया गया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो आपको ध्यान रखना है उसमें जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री था पाम स्टर्न था, ठीक है, पाम स्टर्न था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? ये BPSC का पूछा हुआ सवाल है। तो ऐसा क्या कारण था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है असफल हो गया? तो किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की कमी थी, इसी कारण, ठीक है, कोई प्लानिंग व्लानिंग नहीं था इसी कारण, ना कोई संगठन था, सब अपने मन से जहाँ पा रहे हैं वहाँ पर अपना आंदोलन कर रहे हैं, जो करना, करना कर रहे हैं अपने मन से, ठीक है, कोई निर्देश देने वाला नहीं है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत पसीना चल रहा है यार। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल हुआ, क्यों असफल हो गया? तो चारों ऑप्शन दिया गया, पढ़ लीजिए। भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता की कमी थी, तो सही बात है। प्रायः भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया, ये भी सही है। ब्रिटिश सिपाही कहीं अच्छे सुसज्जित तथा संगठित थे, तो ये भी सही बात है। तो सारे आपके ऑप्शन सही हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? तो आपको ध्यान रखना है जो जनरल जॉन निकलसन है, इनकी मौत आपकी दिल्ली में हो गई थी। कहाँ पर हुई थी? दिल्ली में। जबकि general Neill, major general Havelock और सर हेनरी लॉरेंस, इन तीनों का मौत जो आपके लखनऊ में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? लखनऊ में हुआ था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को षड्यंत्र की संज्ञा दी थी? तो किसके द्वारा जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जो है षड्यंत्र बोला गया था? तो सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर के द्वारा, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी आपके BPSC का पूछा हुआ सवाल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम किसने दिया? जो अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को जो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम किसके द्वारा दिया गया था? तो बी डी सावरकर के द्वारा, ठीक है, बी डी सावरकर के द्वारा दिया गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन आपके BPSC में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? तो आपको ध्यान रखना है जो सरकारी इतिहासकार थे सुरेंद्र नाथ सेन, सुरेंद्र नाथ सेन थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था। तो प्रथम भारतीय कौन था? सैयद अहमद खां, सैयद अहमद खां था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना प्रथम ना राष्ट्रीय ना ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह कथन किसने बोला था? यह कथन किसके द्वारा बोला गया था? तो आरसी मजुमदार के द्वारा बोला गया था कि जो राष्ट्रीय जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति था ना तो प्रथम था, ना तो राष्ट्रीय था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? ये घोषणा कब की गई थी? तो आपको ध्यान रखना है एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को की गई थी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन के बाद जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का जो प्रशासन था भारत में पूर्णतः समाप्त हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये यूपीएससी का पूछा हुआ सवाल है, आईएएस का पूछा हुआ सवाल है कि महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा अठारह सौ अंठावन का उद्देश्य क्या था? पूछा रहा है कि उद्देश्य क्या था, ठीक है। तो पहला जो ऑप्शन दिया गया है इसे देख लीजिए, भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करना, सही बात है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारतीय जो राज्य थे छोटे-छोटे जो उन्होंने अंग्रेज़ों को मदद किया था विद्रोह को दबाने में, ठीक है। भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना, तो ये भी सही बात है। भारत के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का नियमन करना गलत बात है, इसे समाप्त ही कर दिया गया। तो तीन आपके गलत हो जाएगा, जिसमें तीन, तीन वाला देखिए ऑप्शन जो जो सब गलत कीजिए, ये भी गलत कर दीजिए, और दो को सही था, एक और दो सही था, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए I S दो हज़ार चौदह का पूछा हुआ सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा आयोग जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है? तो पील आयोग संबंधित है, ठीक है, पील आयोग संबंधित है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है ये BPSC का पूछा हुआ सवाल है, ठीक है। BPSC जो अपना भी सवाल बहुत ज़्यादा रिपीट करता है, तो आपको ध्यान रखना है जो भी BPSC का सवाल आपके सामने आता है। और लास्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया, तो किन प्रांतों से जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जो है ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का चयन किया? तो गोरखा से, सिख से एवं पंजाबी उत्तर प्रांत से किया, ठीक है। तो से इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है, और आप लोग कितने सही किए ये भी अपने कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है, ठीक है। Thank you.